सो हे आप सभी को नमस्कार, this is your notebook बड़ी एक नए वीडियो के साथ अपन फिर से हाजिर हैं। तो यार आज का जो हमारा वीडियो है ये थोड़ा स्पेशल, थोड़ा अलग वीडियो होने वाला है and it is specially meant for the first year students जिन्होंने इस साल किसी कॉलेज में एडमिशन लिया है। अब यार जो हमारा College Life होता है ये एक स्पेशल जर्नी होता है, काफ़ी स्पेशल। एंड इस जर्नी को शुरू करने से पहले कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें हर स्टूडेंट को अपने दिमाग में रखना चाहिए थ्रू आउट, ताकि जो हमारा College Life है तीन साल, चार साल, पाँच साल डिपेंडिंग ऑन your course, वो थोड़ा स्मूथ एंड सिंपल बन जाए। अब इन पॉइंट्स को अगर आप अपने दिमाग में रखते हो तो at the end of your college life, at the end of the journey, आपके पास कोई ऐसा रिग्रेट नहीं रहता है कि यार मैंने अपना College Life पूरा वेस्ट कर दिया। uh, तो वीडियो को पूरा देखना एंड इस वीडियो में हम कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे जिन्हें हर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को जानना चाहिए before moving into any college. And ये जो मैं पॉइंट्स आपको बताऊंगा ये सारे पॉइंट्स uh, मेरे खुद के एक्सपीरियंस के बेसिस पे होंगे, जो भी मैंने सीखा, जो भी मैंने जाना अपने कॉलेज में जाके, अपने सीनियर्स से, अपने दोस्तों से, जो मैंने वहाँ पे एक्सपीरियंस करा, इसके बेसिस पे मैं आपको पॉइंट्स बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना। तो जल्दी से चलो हम इन पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी। अब यार सीन कुछ ऐसा है कि जब आप कॉलेज में जाते हो आपको एक डिफरेंस देखने को मिलता है between what you had expected before taking admission in that college and जो कि आपको एक्चुअली में मिल रहा है। अब यार होता क्या है कि बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस होते हैं जहाँ पे एकेडमिक्स अच्छा होता है, प्लेसमेंट्स अच्छा होता है, बट फिर भी वो कॉलेज जो है बहुत सारे ऐसे चीज़ों में लैक करता है, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, social life, fest culture, sports का इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सभी चीज़ों में बहुत सारे कॉलेजेस लैक करते हैं, इवन दो वहाँ का पढ़ाई लिखाई अच्छा है, प्लेसमेंट अच्छा है। एंड ये चीज़ जो जो भी मैंने अभी मेंशन करा, ये सब चीज़ स्टूडेंट्स जनरली ये खोजते हैं अपने कॉलेज में। ये उन, उनके ड्रीम कॉलेज का एक पार्ट रहता है कि अब मेरे कॉलेज में इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, वहाँ स्पोर्ट्स मेरे को खेलने को मिलेगा एंड फेस्ट वहाँ पे अच्छे होंगे। सो, ये एक एक्सपेक्टेशन रहता है स्टूडेंट्स का। बट कॉलेज में जाके आप देखते हो जब उतना कुछ खास है नहीं फेस्ट का कल्चर एंड ऑल, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स लाइक वो अपसेट हो जाते हैं एंड ये चीज़ उनको बहुत खलता है। सो, इसके लिए I would say कि बी प्रिपेयर्ड। हो सकता है कि uh, जिस कॉलेज में आपका एडमिशन हो रहा है, इवन दो वो एन आई टी है, आई I T है, uh, फिर भी हो सकता है कि वहाँ पे आपको कुछ ना कुछ uh, आपके एक्सपेक्टेशन से हट के आपको देखने को मिले। जो आपने एक्सपेक्ट करा है वो आपको नहीं मिल सकता है, एंड जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करा है वो आपको मिल सकता है। सो, uh, ये सब चीज़ आपने दिमाग में रखें, the difference between expectation and reality. दूसरा पॉइंट है मैच्योर बिहेवियर। अब यार जैसे ही आप कॉलेज प्रेमिसेस में घुसते हो, आपको अपना जो स्कूल वाला नेचर है, स्कूल वाला जो बिहेवियर है, जो आपके स्कूल के कैरेक्टरिस्टिक्स है, उनको आपको पीछे छोड़ना है। अब यार स्कूल में होता क्या है कि अपना एक क्लोज्ड सा एटमॉस्फेयर रहता है, अपना एक कंफर्ट जोन रहता है, अपने कुछ सेलेक्टेड फ्रेंड्स रहते हैं जिनके साथ हम मस्त जी रहे होते हैं अपना स्कूल लाइफ।
इस चीज़ को आपको पीछे छोड़ना है। अब क्यों मैं ये बात बोल रहा हूँ? क्योंकि यार कॉलेज में जो है, कॉलेज का जो एटमॉस्फेयर है थोड़ा खुला हुआ है, इसीलिए आपको भी थोड़ा खुलना है, थोड़ा ओपन अप होना है। कॉलेज में आपके सिर्फ एक, दो या तीन या फिर चार दोस्त नहीं रहते, आपका पूरा ब्रांच रहता है जिसमें मिनिमम साठ से सत्तर स्टूडेंट्स रहते हैं, पूरा बैच होता है, मिनिमम 500 टू 600 स्टूडेंट्स रहते हैं हर बैच में। एंड uh, uh, फिर आपके सीनियर्स रहते हैं second year, third year, final year, जिनके साथ आपका इंटरेक्शन हो रहा होता है एंड उनके उनके साथ आपका बॉन्डिंग बनता है, न्यू रिलेशनशिप्स आप जाके वहाँ बनाते हो दोस्तों के साथ, सीनियर्स के साथ। एंड इस चीज़ को एक्सपीरियंस करने के लिए, न्यू रिलेशनशिप्स को एक्सेप्ट करने के लिए you need to have a mature behaviour. आपको पेशेंट होना पड़ेगा, क्योंकि जब आप अलग अलग लोगों से मिलते हो who come from different regions of India, उनका नेचर अलग है, उनके साथ बॉन्डिंग बनाने के लिए आपका आपको खुद एक मैच्योर बिहेवियर आपके पास होना चाहिए। You need to learn how to handle different situations. आप फर्स्ट ईयर में स्पेशली रूम शेयर कर रहे होते हो uh, तीन से चार लोगों के साथ, who again come from different parts of India. So उनके साथ एक अपना एक अलग एक्सपीरियंस रहता है, क्योंकि आप दिन भर उनके साथ रहते हो रूम में, uh, उनसे आप सीखते हो बहुत कुछ, वो आपसे बहुत कुछ सीखते हैं। सो, इसके लिए you need to have a good mature behaviour and एक जिससे लगे कि यार आप सच में आप बड़े हुए हो, कॉलेज में गए हो तो कुछ अलग तो होना चाहिए ना। अगर आप वही बच्चे बन के जाते हो कॉलेज में, you have to face a lot of trouble and specially आप अलग रहोगे, क्योंकि जनरली कॉलेज में जाके स्टूडेंट्स को चाहिए कि यार थोड़ा अपना एक फ्रेंड भी जो अगर आप बना रहे हो तो स्टूडेंट्स जो भी वहाँ पे वहाँ के स्टूडेंट्स हैं वो देखते कि जो भी वो फ्रेंड्स बना रहे हैं, फ्रेंड भी थोड़ा मैच्योर हो एंड uh, थोड़ा दिमाग से काम लेने वाला बंदा हो। सो, इस चीज़ को ध्यान रखें कि you need to have a good mature behaviour when you move to any college. तीसरा पॉइंट है फील्ड ऑफ इंटरेस्ट। अब यार ये जो हमारा College Life है इसमें हमें काफ़ी फ्री टाइम मिलता है to do a lot of things, and इस फ्री टाइम को हमें यूटिलाइज करना है to work in our field of interest, to learn various new skill sets and and अगर आपका कोई already existing domain of work है उसमें आप काम कीजिए, उसमें और ग्रिप हासिल कीजिए, या फिर अगर आपका कोई ऐसा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट नहीं है आप uh, नए स्किल्स सीखिए, कोई ऐसा डोमेन सेलेक्ट कीजिए जिसमें आप काम करना चाहते हो and just start learning and and start experiencing new things. अब यार इससे क्या होगा कि uh, जब भी आप uh, कोई फील्ड ऑफ डोमेन में काम करते हो, किसी uh, किसी फील्ड में काम करते हो, आप स्किल्स सीख रहे होते हो। अब ये जो स्किल्स है ये आपको दो वे में हेल्प करता करता है। पहला चीज़ है कि it helps in decorating your CV, and second thing जो है वो ये है कि अगर आप इन फील्ड्स में, इन डोमेन्स में मेहनत से मेहनत दे के काम करते हो, आपके पास अच्छा खासा टाइम रहता है, तीन साल चार साल, uh, अगर आप मेहनत दे के अच्छे से काम करते हो डेडिकेटेड होके, तो मे भी हो सकता है कि at the end of your college आप इन फील्ड्स में अपना करियर बना सकते हो। सो uh, इस फ्री टाइम को प्रोडक्टिवली यूज़ कीजिए, start working in your respective fields of interest. चौथा पॉइंट है ट्राई टू एंगेज योरसेल्फ। अब यार कॉलेजेस में throughout the year events, programs होते रहते हैं, फेस्ट्स, कल्चरल, स्पोर्ट्स, टेक्निकल। अब आपको क्या करना है कि आपको इन सभी फेस्ट्स एंड प्रोग्राम्स में आपको पार्ट लेना है, you have to engage yourself. साथ ही साथ जो भी नियर बाई कॉलेजेस है, जो भी नियर बाई आई आई टीज़ है, एन आई टीज़ है, उनमें उनमें भी फेस्ट्स होते हैं, इवेंट्स होते हैं, आप वहाँ जाके अपने कॉलेज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, you can participate in these events. And इससे होगा क्या, पहला चीज़ you will get exposure, जो कि स्टूडेंट्स खोजते हैं uh, किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले कि कॉलेज में एक्सपोजर है कि नहीं। So by participating, by engaging yourself, you buy yourself exposure. And second चीज़ है you get to learn a lot of things, experience and आपको आपको खुद का स्टैंडर्ड पता चलता है when you compete with other students. So जितना हो सके आप कॉलेज एक्टिविटीज़ में खुद को एंगेज करें एंड पार्टिसिपेट करें, इससे बहुत कुछ आपको सीखने को मिलता है। अब आते हैं सबसे आखिरी एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, मेंटेनिंग गुड सीजीपीए स्कोर। अब यार कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले तक एंड कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद भी इनिशियल फेज में फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर तक एक चीज़ uh, बहुत ही, एक मिथ I would say, एक मिथ बहुत ही ज़्यादा uh, फैला हुआ रहता है, वो ये है कि स्पेशली इंजीनियरिंग कॉलेजेस में वो ये है कि जो सेमेस्टर्स है वो बहुत ईजिली पार हो जाते हैं एंड जो सेमेस्टर के मार्क्स है, जो सीजीपीए है, वो उतना मैटर नहीं करता। सेवन, सेवन पॉइंट फाइव भी आप लेके आते हो तो प्लेसमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। All that matters is your skill set. अगर सॉफ्ट में हो तो आपको आपका जो कोडिंग है वो स्ट्रांग होना चाहिए, अगर कोर में हो तो you must be having a good knowledge of your subject. Obviously ये सब चीज़ रेलेवेंट है, बट इन सब चीज़ों के ऊपर जो एक चीज़ मैटर करता है वो uh, वो है your good CGPA score. अब why good CGPA score, ध्यान से सुनना। जो कंपनीज आती है कॉलेजेस में प्लेसमेंट लेके, वो एक कट ऑफ सेट करके आती है। सपोज कोई कंपनी है एक्स, वो कॉलेज में जब आती है तो वो एक कट ऑफ सेट करती है कि भैया मैं 8.5 से ज़्यादा सीजीपीए वाले स्टूडेंट्स को ही अपने प्लेसमेंट इंटरव्यू में बैठने दूंगा। तो जिनको 8.5 से कम आया है वो क्या करेंगे, दे स्टैंड नोवेयर। सो पहला चीज़ है for placement you need to have a good CGPA score, ताकि आप कंपनीज के कट ऑफ को क्लियर कर पाओ एंड उनके इंटरव्यूज़ में बैठ पाओ। सो पहला चीज़ ये है, तो जितना भी हो सके आप पुश करें ताकि आप इंटरव्यूज़ में बैठ पाओ। एंड सेकेंड चीज़ है कि यार suppose you are going for some higher studies, से uh, आपको एमबीए करना है तो आपने कैट दिया, तो कैट uh, देने के बाद even if you score a good percentile in CAT, आपको कॉलेज तभी मिलता है जब आप इंटरव्यू क्लियर करते हो। अब इंटरव्यू के साथ साथ जो चीज़ देखा जाता है for getting selected into an MBA college, वो है आपके टेंथ ट्वेल्थ जितने भी सारे आपके सेमेस्टर्स रहे हैं कॉलेज में, उन सभी में आपने कितना स्कोर करा, आपका सीजीपीए क्या रहा है।
सो, इसके लिए again you need to have a good semester score. So I hope कि आपको समझ में आ रहा है कि हैविंग गुड सी जी पी ए कितना इंपॉर्टेंट है प्लेसमेंट के लिए, as well as if you are going for higher studies, उसके लिए भी सी जी पी ए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर कोई आपको कह रहा है कि पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, मिनिमम एक स्कोर से भी काम चल जाएगा, मिथ है बॉस। पढ़ाई करो। अब ऐसा नहीं कि 24 घंटा पढ़ना है, इतना पढ़ो कि जो भी आपने सोचा है मैंने को इतना लाना है वो चीज़ क्लियर हो जाए। And anything above eight is very good, seven point five से नीचे मत जाने देना, यही मैं बोलना चाहूँगा। तो यार ये थे पांच ऐसे पॉइंट्स uh, जो हर फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को जानना चाहिए, एंड ये सभी पॉइंट्स मैंने आपको अपने खुद के एक्सपीरियंस से बताया है। सो आई होप कि ये आपको हेल्प करेगा। टू ऑल द फ्रेशर्स जो कि आ रहे हैं फर्स्ट ईयर में, उन्हें good luck, have a blast. And college life का यार एक ही फंडा है, एक्सपीरियंस, लर्न एंड ग्रो। बस इतना कर लिया तो आगे जाके मचाने वाले हो। तो चलो यार आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए you know what to do, stay safe, stay motivated and मचाते रहो। बाय।